वेलकम गाइस, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, बीच बीच में मैं आपके लिए Microsoft Word से संबंधित भी कुछ टिप्स और ट्रिक्स लेके आता रहता हूँ और इसी के अंतर्गत मैं कुछ और ट्रिक्स या कहें कि कुछ शॉर्टकट कह सकते हैं या टिप्स कह सकते हैं Microsoft Word की जो आपके बेहद काम की हो सकती है, वो मैं भी इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो इसको अंत तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji channel. तो चलिए सीख लेते हैं। तो देखिए, हमारी जो टिप्स होंगी वो एक्चुअल समस्याओं को लेकर के होंगी। आपके पास डेटा है इस प्रकार से, ये आपने टाइप किया गलती से या फिर आपने किसी से टाइप करवाया है और उन्होंने आपका डेटा ना तो टैब्स में टाइप किया है ना इसको टेबल में टाइप किया है, उसने इस प्रकार से टाइप कर दिया, या फिर आपने किसी सॉफ्टवेयर से ये डेटा डाउनलोड किया है जो इस फॉर्मेट में आपके पास आ गया वर्ड फाइल के अंदर। इसको हमने टेबल में कन्वर्ट कराना है तो हम टेबल में जाके कन्वर्ट करा सकते हैं, लेकिन ये हमारा एक थोड़ा सा अट्रैक्टिव काम नहीं लगेगा। अट्रैक्टिव काम के लिए हम उस डेटा को सिलेक्ट करा देंगे। कंट्रोल ए हमने सेलेक्ट कराया और अपने कीबोर्ड से हम शॉर्ट की यूज़ करेंगे ऑल्ट एन टी आई. क्लियर काम हमने क्या किया, ऑल्ट एन टी आई, और उस डेटा के अंदर जहाँ पे इसको कॉमन चीज़ मिली, देखो यहाँ पे वैसे स्पेस मिल रहा था लेकिन यहाँ पे स्पेस नहीं मिल रहा था, सिंगल नाम था, लेकिन सब जगह इसको क्या मिला, सब जगह बीच में डैश था, वहीं से इसने कॉलम सेपरेट करा दिए। ऑप्शन कहाँ पे था, अब मैं मैनुअल बताता हूँ आपको। देखिए हमने डेटा सेलेक्ट किया, टेबल के अंदर गए, alt N T for table और आई फॉर इंसर्ट टेबल, और इंसर्ट टेबल नई नई इंसर्ट नहीं होगी, हमने डेटा सेलेक्ट कर रखा है उसी के ऊपर इंसर्ट हो जाएगी। या फिर आप इस डेटा को वैसे मैनुअल करेंगे तो हम कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल करा सकते हैं ना। यहाँ भी क्लिक कराएंगे, यहाँ पे हमने देखो डेलीमीटर हमारे पास ऑटोमेटिक इसने पकड़ लिए, तीन कॉलम दिखा रहा है, ओके करा देंगे, सिंपल सा हो गया काम फिनिश। नेक्स्ट पे चलते हैं, मैं इस डेटा को यहाँ से डिलीट करा देता हूँ। देखो नेक्स्ट डेटा हमारे पास कुछ पैराग्राफ है। अब रिक्वायरमेंट ये आती है कि इस पैराग्राफ को आपने हिंदी में टाइप कराना है। तो हिंदी में टाइप करने के लिए आप इस डेटा को कॉपी करके गूगल ट्रांसलेट के अंदर या Other डिक्टेशन प्रोग्राम में ले जाके पेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। इसको हम यहीं पे इस डेटा को सेलेक्ट करा देंगे। हमारे पास Microsoft Word में ऑप्शन है, रिव्यू टैब में जाएंगे, रिव्यू टैब में आपको मिल रहा है यहाँ पे ट्रांसलेट, सीधा यहाँ पे क्लिक कर दें और यहाँ से हम चुन ले सिलेक्शन को। हमने इस सिलेक्शन को ही ट्रांसलेट कराना है। और यहाँ पे आप देखोगे आपके पास राइट साइड में एक टास्क पेन ओपन हो जाएगी और यहाँ पे देखो मेरे पास ऑलरेडी कन्वर्ट होके आ चुका है डेटा, क्योंकि मैंने पहले ही इसमें इंग्लिश टू हिंदी सेलेक्ट किया हुआ था। यदि आप किसी अदर लैंग्वेज में इसको कन्वर्ट कराना चाह रहे हैं तो दूसरी लैंग्वेज भी यहाँ से ले सकते हैं।
कि आप किस लैंग्वेज में अपने डेटा को कन्वर्ट कराना चाह रहे हैं। मैंने हिंदी चुना था तो यहाँ से ये हिंदी में कन्वर्ट होके आ गया। सिंपली इस डेटा को हम यहाँ से कॉपी करा लेंगे। यदि हमको इसी जगह पे चाहिए तो हम इंसर्ट कर देंगे, रिप्लेस हो जाएगा वो। और यदि हमको अलग लोकेशन पे चाहिए तो हम इस पूरे डेटा को कॉपी कराएंगे और अलग लोकेशन पे पेस्ट करा देंगे। हो गया हमारा काम। एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ से हम हटा के अपने डेटा को क्लीन करा पाएंगे। अब नेक्स्ट टिप्स आती है कि आपके पास इस प्रकार की एप्लीकेशन है जिसमें आपने डेली काम करना होता है, डेली उसका प्रिंट आउट लेना होता है और उसके अंदर हमको डेट भी इंसर्ट करानी है, टाइम भी डालना पड़ सकता है। तो करंट डेट और टाइम लेने के लिए हम इंसर्ट टैब में नहीं जाएंगे, वरना हम इंसर्ट टैब में जा कर के हम इंसर्ट भी करा सकते हैं डेट और टाइम को। यहाँ से डेट टाइम इंसर्ट ऐसे नहीं कराएंगे, हम शॉर्ट ट्रिक से कराएंगे। मान लीजिए हमने यहाँ पे लास्ट में डेट चाहिए और इसका प्रिंट आउट निकालना है, तो अपने कीबोर्ड से सीधा हम ऑल्ट शिफ्ट और डी प्रेस करा देंगे। और टाइम इंसर्ट कराना है तो हम ऑल्ट शिफ्ट और टी प्रेस करा लेंगे, टाइम इंसर्ट हो जाएगा। अब देखिए मैनुअल लिखने में और इंसर्ट कराने में फ़र्क क्या है। हमारे पास ये भी सात बजकर उनसठ मिनट ए एम दिखा रहा है। यहाँ पे देखिए मेरे पास कंप्यूटर में यही टाइम है। इस फाइल को मैं सेव करा देता हूँ, डॉक्यूमेंट्स के अंदर सेव कराते हैं। इस फाइल को मैं कराता हूँ टेस्ट फाइल के नाम से, टेस्ट सिक्स, और सेव। क्लोज कराते हैं कंट्रोल डब्ल्यू। और अब हम एक मिनट के बाद कम से कम इस फाइल को ओपन करेंगे, क्योंकि अगले दिन तो ओपन कर नहीं सकते ना, टाइम लग जाएगा वीडियो बनाने में। तो लगभग हमको एक मिनट हो गया यहाँ पे। अब मैं फिर से करता हूँ कंट्रोल ओ और यहाँ पे मैं करता हूँ टेस्ट सिक्स वाली फाइल को ओपन। अब देखोगे यहाँ पे टाइम आपको दिखा रहा है आठ ए एम, यानी कि एक मिनट बाद हमने डॉक्यूमेंट को ओपन किया है। तो इंसर्ट कराने का ये बेनिफिट होता है कि हमको डेली जब भी फाइल को उसको ओपन करना है और उसमें काम कराना है तो उस टाइम को या डेट को हमको अपडेट कराने की ज़रूरत नहीं है, वो बाय डिफ़ॉल्ट अपने आप अपडेट हो जाता है। एक चीज़ और दिखाते हैं, यहाँ पे मैं फ़िलहाल इनको तो हटा देता हूँ और इसी पैराग्राफ को मैं कॉपी करा देता हूँ। ठीक है, यहाँ से हम पेस्ट कराते चले जाएंगे। मैंने तीन पैराग्राफ यहाँ पे पेस्ट करा लिए और यहाँ पे हमारे पास एक वर्ड आता है। मान लीजिए कोई भी एक वर्ड चुन ले, मैं यहाँ पे चुन लेता हूँ क्लिक, और क्लिक वर्ड जहाँ भी है हमारे डॉक्यूमेंट को उनको हमने हाईलाइट कराना है, फाइंड नहीं कराना है और ना ही रिप्लेस कराना है, हमने हाईलाइट कराना है। तो हाईलाइट के लिए आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एफ फाइंड के लिए प्रेस करें या कंट्रोल एच रिप्लेस के लिए प्रेस करें, दोनों से ही काम हो जाएगा। यहाँ पे देखो फाइंड के अंदर आते हैं हमारे पास फाइंड भी है और एडवांस फाइंड के अलावा यहाँ पे देखो रिप्लेस भी है। किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं। रिप्लेस पे क्लिक करते हैं तो हम यहाँ से इस प्रकार से फाइंड पे चले जाएंगे, या फिर हम फाइंड करते हैं तो फाइंड पे आ जाएंगे, या एडवांस फाइंड के अंदर हम कुछ और ऑप्शन चुनना चाहें तो और ऑप्शन चुन सकते हैं। फिलहाल हम फाइंड के ऊपर है, हमने यहाँ पे किसको हाईलाइट कराना है वो चुनेंगे। मैं करता हूँ क्लिक और क्लिक करने के बाद हमने फाइंड नहीं कराना है, जितने भी क्लिक है इसमें लिखे हुए इस डॉक्यूमेंट के अंदर उनको हमने हाईलाइट कराना है, हाईलाइट ऑल और क्लोज। आप देखोगे जितने भी वर्ड थे क्लिक के वो सारे हाईलाइट हो चुके हैं। इसी प्रकार कुछ ऐसे सैम्बल हैं जो आप ढूंढते रहते हैं, आपको मिल नहीं रहे, तो कुछ सैम्बल तो हमने आपको लास्ट वीडियो में बता दिए थे कि हम कोई भी सैम्बल इंसर्ट करें तो कौन सी ट्रिक है उसकी या क्या कोड है उसका। तो ऐसे कुछ कोड और हैं, यदि हमने डेंजर यानी खतरे का सैम्बल चाहिए तो उसके लिए अपने कीबोर्ड से टाइप करेंगे 2620 और कीबोर्ड से करेंगे ऑल्ट एक्स प्रेस, तो आप देखोगे यहाँ पे एक खतरनाक सैम्बल बन गया। मैं इसका साइज़ बढ़ाता हूँ, देखो यहाँ पे ये फ़ॉन्ट, ये एक प्रकार का फ़ॉन्ट का साइज़ है, देखो यहाँ पे डेंजर साइन बन गया हमारे पास। इसी प्रकार कुछ और साइंस, जैसे हमने विक्ट्री का साइन क्रिएट कराना है तो अपने कीबोर्ड से पहले तो ऑल्ट की प्रेस करके रखेंगे और 9996 प्रेस करा देंगे, विक्ट्री का साइन बन जाएगा। या फिर हम ऑल्ट के साथ 9997 प्रेस कराते हैं तो हमारे पास राइट हैंड का साइन बन के आ जाएगा। कहीं पे हमको स्पैरो का साइन चाहिए, एक चिड़िया उड़ती हुई चाहिए, तो हम टाइप करेंगे 1 कैपिटल एफ 426 और ऑल्ट एक्स प्रेस करा देंगे तो एक बर्ड का साइन बन जाएगा। बर्ड कह सकते हैं, स्पैरो कह सकते हैं, चिड़िया कह सकते हैं। तो इस प्रकार से बहुत सारे कोड्स हैं, आप कोई भी कोड प्रेस करें, ऑल्ट एक्स दबाएं या फिर ऑल्ट के साथ वो न्यूमेरिक की जो राइट हैंड पे नंबर्स की होते हैं उन नंबर्स को आप प्रेस करें और अपना सैम्बल चुन ले कि आपको कौन सा सैम्बल चाहिए और उस कोड को अपना नोट करके रख लें, याद करके रख लें। ओके, आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।